हिडन टू study channel में आपका स्वागत है। बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है B.Sc Ag IIIrd sem के बच्चों के लिए common preservatives of milk and their detection, यानी दूध के परिरक्षी पदार्थ और उनका ज्ञात करना, मालूम करना। अब दूध को खराब होने से कई तरह से हम बचा सकते हैं। नंबर एक, दूध को गर्म करके। नंबर दो, दूध को अधिक ठंडा करके। और नंबर तीन, दूध में रसायन या परिरक्षी मिलाकर। परिरक्षी, अब दूध में मिलाए जाने परिरक्षी के बारे में बात करते हैं। दूध में परिरक्षी मिलाने से सूक्ष्म जीवाणुओं की वृद्धि बहुत धीमी हो जाती है, या तो वो नष्ट हो जाते हैं और दूध खराब नहीं होता है। इस प्रकार से रसायनों, इस प्रकार के रसायनों को दूध के परिरक्षी कहते हैं। इनमें मुख्यतः सुहागा, बोरिक अम्ल, फॉर्मलिन, बेंजोइक अम्ल, सैलिसिलिक अम्ल एवं हाइड्रोजन परऑक्साइड है। परंतु खाद्य महत्ता के दृष्टि से इस प्रकार के रसायन मिलाना अवैध माना गया है। परंतु खाद्य महत्ता के दृष्टिकोण से इस प्रकार के रसायन मिलाना अवैध है, यानी लीगल नहीं है ये। अब दूध में मिले हुए परिरक्षियों को ज्ञात करना, यानी डिटेक्शन ऑफ कॉमन preservatives, उनको कैसे मालूम करें। अब नंबर पहले, नंबर फर्स्ट, सुहागा या बोरेक्स या बोरिक एसिड। अब नंबर इसमें जैसे इसको कई तरह से हम मालूम कर सकते हैं, दो विधि हैं इसकी। दूध में थोड़ा नमक का तेजाब मिला दो, फिर इसमें ट्यूमेरिक पेपर को डाल दो। यदि ट्यूमेरिक पेपर तुरंत गुलाबी भूरा हो जाए तो समझ लो दूध में बोरिक एसिड मिला है। अब दूसरे तरीके से इसको ज्ञात कर सकते हैं। दूध या दुग्ध पदार्थों की राख यानी एस बना लो, इसे थोड़े सल्फ्यूरिक एसिड से भिगो लो, फिर एथिल एल्कोहल मिला दो। तुरंत ही यदि इसमें से हरा सोला निकले तो समझो बोरिक एसिड मिला हुआ है। सैलिसिलिक अम्ल, अब इसको कैसे ज्ञात करते हैं सुनिए। दूध में मर्क्यूरिक नाइट्रेट मिलाकर उसे छान लो। अब छनित का रंग कुछ समय पश्चात रक्त जैसा लाल हो जाए तो सैलिसिलिक एसिड मिला है। मक्खन को पिघलाकर उसके जलीय विलयन में मर्क्यूरिक नाइट्रेट मिलाकर छान लें तो यदि सैलिसिलिक अम्ल मिला है तो छनित का रंग रक्त की तरह लाल हो जाएगा। एक सेकंड लाल।
अब देखिए बेंजोइक एसिड, इसके लिए 20 ग्राम दूध में 20 ग्राम सांद्र नमक का तेजाब मिलाकर देर तक हिलाएँ। फिर इस घोल को ठंडा होने के लिए रख दें। ठंडा होने पर 25 एम एल ईथर एवं पेट्रोलियम ईथर के मिक्सचर में मिलाकर घोल को ठीक से हिलाओ। परिणामतः ईथर अलग हो जाता है। फिर इसमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड की एक बूंद डालने पर यदि अवक्षेप प्रेसिपिटेट बन जाए तो दूध में बेंजोइक अम्ल मिला हुआ है। फॉर्मलिन, अब दूध में पानी को, पानी की समान मात्रा मिलाकर पतला कर लें। फिर इसमें 91 परसेंट का H two S O four यानी सल्फ्यूरिक अम्ल मिला दो, मिला दें तो H two S O four के नीचे, सल्फ्यूरिक अम्ल के नीचे एक झिल्ली बनती है। यदि दूध में फॉर्मलिन मिला है तो झिल्ली के ऊपर और दूध के नीचे एक जामुनी रंग दिखाई देगा। यह यह रंग दो से तीन दिन तक स्थिर रहता है। इसके अतिरिक्त यदि हम दूध में कोई भी फेरिक अम्ल मिला दें तो दूध का रंग जामुनी हो जाएगा। इससे पूर्णतः सिद्ध हो जाता है कि दूध में फॉर्मलिन मिला हुआ है। हाइड्रोजन परऑक्साइड, अब इसमें दो तरह से इसका मालूम कर सकते हैं। नंबर एक यानी ये, यदि 10 एम एल दूध में दो या तीन बूंदें पैराफिनाइलिन डाईएमाइन हाइड्रोक्लोराइड को मिला दें तो दूध का रंग गहरा नीला हो जाता है। इससे पता चलता है कि दूध में हाइड्रोजन परऑक्साइड मिली हुई है। अब नंबर सेकंड नंबर बी, एक परख नली टेस्ट ट्यूब में 10 एम एल दूध लें, इसमें 10 बूंदें सोडियम आर्थोबेनाटेड एवं कुछ बूंदें 10 परसेंट सल्फ्यूरिक अम्ल या इसे हम H two S O four बोलते हैं, डालकर अच्छी तरह हिलाने पर यदि लाल रंग उत्पन्न हो जाए तो समझो दूध में हाइड्रोजन परऑक्साइड मिली हुई है। अब नंबर नेक्स्ट, कार्बोनेट एवं बाइकार्बोनेट। अब इसमें देखिए, इसको भी दो तरह से मालूम कर सकते हैं, कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट को अलग अलग बताते हैं मैं आपको। अब इसमें देखिए, एक परख नली में पाँच एम एल दूध, दस M L ethyl alcohol ethyl alcohol एवं वन परसेंट रोजालिक अम्ल की कुछ बूंदें डालकर खूब हिलाएँ। यदि परखनली के मिश्रण का रंग गुलाबी हो जाए तो समझो दूध में सोडियम कार्बोनेट मिला हुआ है। अब नंबर सेकंड बी जिसको हम यहाँ लिखा हुआ है, एक सिल्का प्याली में दूध की राख यानी ऐस, दूध को भस्म करके ऐस बनती है, तैयार कर लो। इस ऐस यानी राख को उदासीन यानी न्यूट्रलाइज करने के लिए 0.1 एन एन नॉर्मलिटी अम्ल की यदि 0.3 एम एल से अधिक मात्रा व्यय होती है तो समझ लो दूध में बाइकार्बोनेट मिला हुआ है। अब देखिए सेवन नंबर, नाइट्रेट का परीक्षण, test of nitrate. Ten M L दूध में टेन परसेंट एसिटिक एसिड की वन एम एल मात्रा मिलाकर वसा एवं प्रोटीन को अलग करके छान लें। छने हुए द्रव से वन एम एल एक परखनली में लें। इसमें सांद्र एच टू एस ओ फोर में तैयार की हुई डाईफिनाइल अमीन घोल की चार एम एल मात्रा परखनली की दीवार के सहारे डालकर मिला दें। यदि दोनों द्रव्यों के मिलने के स्थान पर परखनली में नीले रंग का छल्ला बन जाए तो समझो दूध में नाइट्रेट मिला हुआ है। अब नेक्स्ट इसका दूसरे तरीके से भी मालूम कर सकते हैं। लगभग टेन एम एल दूध में फाइव एम एल ग्रीस हॉसवे अभिकारक यानी ग्रीस हॉसवे रीजेंट मिलाकर 10 मिनट के लिए दूध को रख दो। यदि दूध का रंग गुलाबी हो जाए तो दूध में नाइट्रेट मिला हुआ है। बच्चों, इस तरह से आज हमारा ये टॉपिक यहाँ पर समाप्त होता है। और बच्चों, इस चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करिए और सब्सक्राइब इसको ज़रूर करें। Thank you.